हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नूपुर, मैं यूट्यूब चैनल में एक बार आप लोगों को फिर से स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ में hyperpigmentation या जिसे pigmentation बोलते हैं उसके बारे में कुछ बातें शेयर करूँगी। तो ये क्यों होते हैं? जनरली देखा जाता है कि जब हम सन एक्सपोज़र में बहुत ज़्यादा आते हैं या ठंड बहुत ठंड के जगह पे हम बहुत ज़्यादा रहते हैं तो भी pigmentation हो सकते हैं, या हार्मोनल डिसबैलेंस भी एक बार इसका बहुत बड़ा कारण है। जो पीसीओडी जिनको होते हैं, या जब प्रेगनेंसी के टाइम में भी कई बार लेडीज़ों में, मैक्सिमम लेडीज़ों में देखा जाता है कि pigmentation की प्रॉब्लम होती है, चिक्स में, फोरहेड में या चिन में या अपर लिप्स में pigmentation देखने को मिलते हैं। या जो लेडीज़ बहुत लॉन्ग टाइम से कॉन्ट्रासेप्टिव पिल यूज़ करते हैं उनमें भी देखने को मिलता है। और इसका एक बहुत बड़ा कारण है हाइपोथायरॉयडिज्म। तो इसके कारण से, इन सब कारणों की वजह से आपको pigmentation हो सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं हेल्थ एंड होम्योपैथी के बारे में तो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो अब बातें आती है कि हम इससे बचें कैसे। तो बचने के लिए सबसे बड़ा बात है कि आपको सन एक्सपोज़र में से दूर रहना पड़ेगा, या आप जब धूप में जाते हैं तो एक प्रोटेक्शन ले ज़रूर। कई बार हमारे अंदर एक धारणा चलती है कि यार हम तो घर के अंदर हैं तो हमें कोई प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है, पर ऐसा नहीं है। जब आप घर के अंदर रहते हैं तब भी सनस्क्रीन लोशन ज़रूर लगाएं। और इसमें मैं बोलूँगी कि U V A, U V B, S P F thirty वाला सनस्क्रीन लोशन यूज़ करें। और कोशिश करें कि आप थोड़ा शुगर को अवॉइड करें। शुगर ना के जगह आप देसी खांड ले, गुड़ ले, और जितना हो सके जंक फूड कम ले। इसके कारण से भी कई बार pigmentation होते हैं, या pigmentation होते हैं तो उसमें और ज़्यादा बुरा असर करता है। तो इसके कुछ होम्योपैथी के बहुत अच्छे अच्छे मेडिसिन है। तो जिनको हाइपरथायरॉयडिज्म का प्रॉब्लम है या पीसीओडी का प्रॉब्लम है या थोड़ा सा ओबेसिटी जिनमें ज़्यादा है और जिनको थोड़ा सा हेड में, सर में बहुत ज़्यादा पसीना आता है या बॉडी में भी बहुत ज़्यादा पसीना आता है, वो अगर कैलकेरिया कार्ब थर्टी लेते हैं, कैलकेरिया कार्ब थर्टी दिन में तीन बार चार चार बूंद करके डायरेक्ट टंग में कम से कम एक दो महीने तक लगातार लेते रहते हैं तो धीरे धीरे उनका ये pigmentation लाइट होना हो जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन आता है कैडमियम सल्फ। कैडमियम सल्फ जो मैंने बोला, जो सन एक्सपोजर में जो ज़्यादा रहते हैं या फिर जो ठंड जगह, ठंड के जगह पे, मतलब जहाँ थोड़ा बर्फ़, बर्फीली एरिया होती है, जैसे हमारे देश के कश्मीर हो गए, नैनीताल हो गए, ऐसे जगह पे जो ज़्यादा टाइम ज़्यादा टाइम उनको बर्फ़ में रहना पड़ता है, ऐसे जगह पे के लोगों को, और मैक्सिमम जो पुरुषों में ये देखने को मिलता है और ज़्यादातर ये फोरहेड, चिक्स में ये pigmentation देखने को मिलता है, वो अगर कैडमियम सल्फ थर्टी दिन में तीन बार चार चार बूंद करके लगातार ऐसे ही एक दो महीने तक यूज़ करते हैं तो धीरे धीरे उनका जो लाइट हो जाएगा उनका pigmentation. और नेक्स्ट मेडिसिन जो सबसे टॉप ग्रेड मेडिसिन मैं मानती हूँ, अगर मैं तीन मेडिसिन आपको बता रही हूँ उसमें सबसे पहला रखूँगी वो है सीपिया। सीपिया में क्या होता है ना, सीपिया में आपका हाइपरथायरॉयडिज्म में भी बहुत अच्छा काम करेगा, सन एक्सपोजर में भी बहुत अच्छा काम करेगा और अगर हार्मोनल डिसबैलेंस है तो भी अच्छा काम करेगा। कई बार हम देखते हैं जब मेनोपोज का टाइम आता है उसके एक दो साल से भी आ, ऐसे फेस में pigmentation होना शुरू हो जाते हैं, उनके लिए भी, उनके लिए ये बहुत अच्छा काम करता है सीपिया थर्टी। ये भी आप दिन में तीन बार चार चार बूंद करके लगातार कुछ दिनों तक लेंगे तो धीरे धीरे आपका ये जो pigmentation है वो चला जाएगा, लाइट हो जाएगा। और एक लगाने के लिए मैं मेडिसिन बोलूँगी वो है रात को लगाइएगा, दिन में ना लगाएं उसको। जब रात को सोने जाते हैं तो फेस को अच्छे से साफ़ कर ले और उसको इस क्रीम को लगाइए। वो है मार्क गो, होम्योपैथी का एक मार्क गो मेडिसिन आता है, वो अच्छे से आप जहाँ जहाँ आपका pigmentation है वहाँ पे अच्छे से लगाइए, देखिए इससे भी आपको बहुत अच्छा काम करेगा। और ये दवाइयाँ तो है ही, आ, साथ में ये मैंने क्रीम भी बोला, साथ में एक होम रेमेडी भी जो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा वो है दही। एक चम्मच दही ले लीजिए और एक चम्मच टमाटर का जूस ले लीजिए, उसको अच्छे से पेस्ट बना के अपने फेस पे लगाइए। ये आप हफ्ते में तीन चार दिन करके लगाइए, देखिए आपको धीरे धीरे बिल्कुल जो आपका pigmentation है वो चला जाएगा। तो मैं आशा करती हूँ कि आज मैं जो आप लोगों को मेडिसिन या जो टिप्स बताया वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, तब तक के लिए बाय बाय।